दोस्तों, ola electric mobility limited की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज ज़बरदस्त तेजी देखने को मिल रही है। पूरे बाजार में वॉल्यूम टॉपर बना हुआ है स्टॉक और 12% के आसपास की शानदार तेजी। तो इस तेजी के पीछे वजह है उसको समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये तेजी कहाँ से आ रही है, जबकि कंपनी ने इस बार जो रिजल्ट बताया उसमें भारी भरकम लॉस है। तो इसके पीछे सबसे बड़ी वजह एक तो एचएसबीसी की तरफ से दिया गया नया टारगेट, बाइक की रिकमेंडेशन उनकी तरफ से दी गई है। इसके अलावा इन्होंने अब बाइक सेगमेंट में एंट्री कर ली है। इससे पहले उनके स्कूटर ही सेगमेंट था, अब ये बाइक में आ चुके हैं। और क्या है आगे की संभावना, इसको समझने की कोशिश करेंगे। क्या इस समय इस लेवल पे खरीदारी करनी चाहिए? वैसे तो आप देखें तो आईपीओ को रिस्पांस बहुत ठंडा मिला था, कोई फ़ायदा हुआ नहीं, लगभग फ्लैट शुरुआत हुई थी। लेकिन उसके बाद में आईपीओ की लिस्टिंग के बाद इसने दौड़ना शुरू किया तो स्टॉक काफ़ी बेहतर कर चुका है। ऐसे में आगे की क्या संभावना उसको समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से, और जो क्वार्टर वन का रिजल्ट है उसको समझने की कोशिश करेंगे। कंपनी ने इस बार क्या अचीव किया और क्या कमजोरी रह गई है रिजल्ट के अंदर, उसको जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले ola electric के कारोबार की बात करें तो इस समय साढ़े दस बजे के आसपास का टाइम है। स्टॉक 124 के आसपास ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे 12.08% की तेज़ी देखने को मिल रही है। अब आप देख सकते हो कि स्टॉक की जो शुरुआत हुई सुबह 119 पे हुई है, इंटरडे में 128 का हाई भी बना दिया, ज़बरदस्त दौड़ लगाई, लेकिन जो लो है 117 का, यानी दोनों तरफ का माहौल बना हुआ है। प्रॉफिट बुकिंग भी हो रही है, ज़बरदस्त खरीदारी भी हो रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि काफ़ी ज़बरदस्त वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। पिछले एक सप्ताह पहले जब इसका आईपीओ आया था तब 34 करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, 12 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और यहाँ पे परसों की बात है, कल 15 अगस्त की वजह से छुट्टी थी तो परसों 17 करोड़ का वॉल्यूम था, 4 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। आज सुबह सुबह 10 बजे के आसपास 14 करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम हो चुका है और पूरे बाज़ार में वॉल्यूम के मामले में ola electric आज नंबर वन पे है। तो बहुत तेज़ी से कारोबार बढ़ रहा है, काफ़ी अच्छी खरीदारी भी हो रही है और प्रॉफिट बुकिंग भी हो रही है। अब इस स्टॉक ने काफ़ी बेहतर प्रदर्शन किया, पिछले एक सप्ताह में ही 60% का बम्पर रिटर्न दिया, यानी लिस्टिंग के बाद लोगों को फ़ायदा हुआ है। जिसने भी आईपीओ में शेयर लिए थे उनको तो बेनिफिट नहीं हुआ, लेकिन हाँ, उन्होंने अगर शेयर नहीं खरीदे बेचे होंगे और अपनी स्टॉक रखे होंगे तो आज उनको फ़ायदा हो रहा है। जो निकल गए होंगे उनको कोई फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि लिस्टिंग तो बिल्कुल फ्लैट हुई थी। लेकिन अब आप देख सकते हो कि स्टॉक ने दौड़ना शुरू किया, काफ़ी ज़बरदस्त प्रदर्शन कर रहा है। तो आज की जो शानदार तेज़ी देखें तो लगभग 11.6 यानी 12% के आसपास की तेज़ी शुरुआत 123 के आसपास की जो हुई, अब देख सकते हो कि उस हिसाब से 9 अगस्त को लिस्टिंग के बाद से देखें तो 160% का ज़बरदस्त जंप देखने को मिला है। तो ये जो तेज़ी का वातावरण बन रहा है इसके पीछे सबसे बड़ी वजह कि कल ही 15 अगस्त को कंपनी ने आप देख सकते हो कि इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल सेगमेंट में एंट्री की, जो अनाउंसमेंट की है उसको जो लॉन्च किया है उन्होंने, 3 मॉडल इन्होंने लॉन्च किए और आने वाले इसमें 2 मॉडल और पाइपलाइन में है, उसकी वजह से ये पॉजिटिव माहौल बना है।
वैसे आप देख सकते हो कि कंपनी ने यहाँ पे बुधवार को ही अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट डिक्लेयर किया है। कंपनी का जो नेट लॉस है वो 347 करोड़ के आसपास रहा है और देख सकते हो कि पिछले साल यह 267 करोड़ के आसपास, तो लॉस बढ़ा है कंपनी का। कंपनी का जो रिवेन्यू है वो बढ़ा है, लेकिन इस बार 1644 करोड़ के आसपास, पिछले साल सेम क्वार्टर में 1243 करोड़ के आसपास, तो रिवेन्यू में वृद्धि हुई है, जो है लॉस में कमी भी हुई है। अब यहाँ पे देखो कंपनी ने जो अपनी ola electric मोटरसाइकिल की जो अलग अलग मॉडल की लॉन्च किया, उसमें रोड स्टार ई बाइक की जो प्राइस है वो seventy four thousand nine hundred ninety nine rupees के आसपास, यानी सेवेंटी फाइव थाउजेंड में company road star e bike देने जा रही है। तो ये इस कंपनी का जो सबसे सस्ता मॉडल होगा जो पचहत्तर हज़ार के आसपास होगा। इसके अलावा कंपनी की तरफ से तीन और अलग अलग वेरिएंट लॉन्च किए जाए, जिसमें रोड स्टार, इसके अलावा road star X, road star pro, ये अलग अलग मॉडल होंगे। तो देख सकते हो कि जो सीईओ भाविश अग्रवाल है उनके हिसाब से कहा गया है कि आने वाले नेक्स्ट ईयर दिवाली तक ये इसकी डिलीवरी देनी शुरू कर देंगे। तो कंपनी अब मोटरसाइकिल सेगमेंट में तेज़ी से आगे बढ़ना चाहती है और कम से कम पाँच मॉडल है जो कंपनी लाने जा रही है और इसका बिल्कुल एक पॉजिटिव असर देखने को मिला है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि ola electric ने जो यहाँ पे जो बड़ा फैसला लिया है अपने देख सकते हो कि मोटरसाइकिल सेगमेंट में एंट्री का, उससे एच एस बी सी ने बाइक की रिकमेंडेशन की है। तो ग्लोबल ब्रोकरेज फर्म ने यहाँ पे देखो कि इसमें बाइक की रेटिंग दिया, साथ में इसका टारगेट दिया 140 का, यानी आईपीओ प्राइस से आप कह सकते हो डबल। तो देख सकते हो कि इस समय जो बुधवार की जो क्लोजिंग प्राइस है उससे 26% का आगे अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। आईपीओ देख सकते हो कि फोर सेवेंटी सिक्स रुपीज़ में कंपनी ने दिया था और लिस्टिंग भी उधर ही हुई थी 76 के आसपास, कोई फ़ायदा नहीं हुआ था जिनको शेयर अलॉट हुए थे आईपीओ के माध्यम से। तो एचएसबीसी का कहना है कि आने वाले समय में कंपनी अपने जो ई बाइक की जो कॉस्ट है उसको और कम करेगी। सस्टेनेबिलिटी के लिए सरकार का जो सपोर्ट मिल रहा है उसकी वजह से आने वाले समय देख सकते हो कि यहाँ पे अच्छी डिमांड देखने को मिल सकती है। ईवी सेगमेंट में आने वाले समय लोगों का रुझान पॉजिटिव होगा तो इसका जो बिजनेस है बढ़ता हुआ दिखाई देगा। जो कॉस्ट का घटने की वजह से बहुत सारे जो नए और जो बाइक खरीदने के लिए लोग हैं वो भी इसमें कतार में आ सकते हैं जो अभी तक सिर्फ पेट्रोल वर्जन ही लेना चाहते थे, तो उनका जो है नया एक रुझान इस तरफ आएगा और इससे बिजनेस बढ़ता हुआ दिखाई देगा। यहाँ पे एचएसबीसी की तरफ से ये भी कहा गया है कि ओला ने देख जून क्वार्टर के दरमियान 49% पूरा इलेक्ट्रिक बाइक का जो अपना मार्केट शेयर को कायम मतलब हासिल नहीं किया, बल्कि वो बहुत सारे जो ईवी पार्ट्स है वो इंडिया में ही बना रहे, यहाँ तक कि बैटरी का निर्माण भी ईवी का इंडिया में हो रहा है। ये सबसे बड़ी जीत है, यानी मेक इन इंडिया के तहत पार्ट्स बन रहे, जिससे एक मजबूती तो मिलती है, लोगों का भरोसा भी बनता है। वैसे यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स भी है उनकी तरफ से देखें तो यहाँ पे उन्होंने अपने कंसर्न भी जारी किए, जिसमें कि वो ईवी सेगमेंट में अभी भी लोगों का रुझान उतना पॉजिटिव नहीं है। इसके अलावा जो रेगुलरली बैटरी मैन्युफैक्चरिंग का जो रिस्क रहता है कि समय पे बैटरी मिल पाएगी कि नहीं, बैटरी की क्वालिटी में कोई कमी आ गई, और बार बार चार्ज करने की जो प्रॉब्लम, ये कुछ अभी भी है इश्यूज, क्योंकि हर जगह पे चार्जर पॉइंट भी नहीं होते, कोई लॉन्ग रूट पे निकलना चाहे ई बाइक लेके तो उसको प्रॉब्लम भी होती है। लेकिन ओवरऑल देखें तो फ्यूचर ब्राइट है इस सेक्टर का। अब एक बार हम इसके रिजल्ट को डिस्कस कर लेते हैं, जून, मार्च और अभी के जून का, यानी पिछले साल का रिजल्ट और क्वार्टर फोर के रिजल्ट को कंपेयर करके देखते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं सेल्स की। तो जून 2023 में 1243 करोड़ का टोटल कंपनी का सेल्स था, जो मार्च क्वार्टर में यानी क्वार्टर फोर में बढ़ के 1598 करोड़ तक पहुंच गया और इस बार जून क्वार्टर में ये 1644 करोड़ तक पहुंच गया है। तो क्वार्टर और क्वार्टर बेसिस पे देखें तो आपको बिल्कुल सेल्स बढ़ता हुआ दिखाई देगा और ईयर ऑन बेसिस पे भी सेल्स बढ़ा है, ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। कंपनी के खर्च की बात करें तो पिछले साल सेम क्वार्टर में 1461 करोड़ के आसपास था, जो देख सकते हो कि इस बार 1849 करोड़ के आसपास पहुंचा है। तो खर्च बढ़ा है क्योंकि साथ में सेल्स भी बढ़ा है और पिछले क्वार्टर में ये 1910 करोड़ के आसपास था, उसके मुकाबले खर्च कंपनी ने कम किया है। ये सबसे बड़ी जीत है। एक तरफ तो सेल बढ़ा है लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में कंपनी ने खर्च में कमी आई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखे तो देख सकते हो कि जून 2023 में पिछले साल सेम क्वार्टर में 218 करोड़ का लॉस था। मार्च 2024 में लॉस बढ़ के 312 करोड़ तक पहुंच गया, लेकिन इस बार जून क्वार्टर में 205 करोड़ का लॉस है। तो ये देख सकते हो कि लॉस में कमी आई है, ये सबसे बड़ी बात है कि इस बार थोड़ा सा भले वो लॉस कम हुआ है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देख सकते हो या ईयर ऑन बेसिस पे देख लेते हो। अदर इनकम देखे तो जून 2023 में पिछले साल सेम क्वार्टर में 34 करोड़ के आसपास थी, जो मार्च में बढ़ के 73 करोड़ तक पहुंच गई थी। इस बार 51 करोड़ की अदर इनकम है। तो अदर इनकम घटी है पिछले क्वार्टर के मुकाबले, उसके बावजूद भी देख लो कि लॉस में कमी की है कंपनी ने। अब प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखें तो 267 करोड़ का जून क्वार्टर में लॉस था और ये देख सकते हो कि मार्च में लॉस बढ़ के four hundred sixty seven, four hundred sixteen crore तक पहुंच गया और इस बार जून में क्वार्टर वन में 347 करोड़ का लॉस रहा है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे तो लॉस में कमी आई, लेकिन ईयर ऑन बेसिस पे लॉस बढ़ा है कंपनी का। अब नेट प्रॉफिट की बात करें तो इस बार 347 करोड़ का कंपनी को लॉस हुआ है। मार्च में ये 416 करोड़ के आसपास था लॉस। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी ने अपने लॉस को कम कर लिया है, लेकिन पिछले साल सेम क्वार्टर में 267 करोड़ का लॉस था, उस हिसाब से लॉस बढ़ा है, यानी ईयर ऑन बेसिस पे लॉस बढ़ा है। ईपीएस इस बार minus one point four five rupees रहा है, जो पिछले क्वार्टर में minus two point one three rupees था। तो देख लो ईपीएस में रिकवरी हुई है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। पिछले साल सेम क्वार्टर में ये one point three seven rupees के आसपास था, तो उस हिसाब से अभी भी कमी रही है। ओवरऑल देखें तो प्रदर्शन ठीक लग रहा है, कंपनी आने वाले समय लॉस से बाहर निकल सकती है। अगर इनके जो ये मोटरसाइकिल के जो मॉडल है वो सक्सेस हो जाए तो काफ़ी अच्छी रेवेन्यू बढ़ोतरी होगी और इससे इसकी प्राइस बढ़ती हुई दिखाई देगी। तो विजन बड़ा लेके खरीदारी की जा सकती है। कम्युनिटी सेंटीमेंट स्टॉक के साथ फिलहाल बना हुआ है। 92% बाय की कॉल है, 6% सेल की कॉल है, 2% होल्ड की कॉल है। इसका मतलब 100 में से 94% लोग इसको लेना पसंद करें, तो दाव लगाया जा सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बारे में ले ले, या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.